हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल logical stocks पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Adani Green Energy Ltd की बात करेंगे। वन वीक में ये शेयर ने अठारह परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया है और इसमें लगातार दो दिन से अपर सर्किट भी दिखाई दे रही है। और फ्रेंड्स, Adani Green Energy Ltd का वन ईयर के रिटर्न की बात करें तो आप सोच भी नहीं सकते कि इसने इतना ज़्यादा रिटर्न दिया है। इस शेयर ने 440% से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया हुआ है। वन ईयर की बात करें तो फ्रेंड्स, अडानी ग्रीन्स लिमिटेड ने दो सौ सत्ताईस रुपये का लो बनाया था और हाई साइड पे तेरह सौ चालीस रुपये का हाई बनाया था। और फ्रेंड्स, यह कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी है और अडानी ग्रीन्स लिमिटेड में रिस्क भी मॉडरेट है। फ्रेंड्स, अभी इसकी करंट प्राइस बारह सौ अड़सठ पॉइंट पंचासी पे ये क्लोज हुआ था। और friends, Adani Greens limited energy का फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो आप देख सकते हो कि इसके रेवेन्यू और प्रॉफिट में भी लगातार बढ़ोतरी दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से शेयर के प्राइस में काफ़ी तेजी आई है। और friends, Adani Greens limited energy के नेट इनकम की बात करें तो पिछले साल जो लॉस में थी वो अब प्रॉफिट में आ चुकी है। फ्रेंड्स, मार्च 2021 में इसने दो सौ चार हज़ार करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखाया है। ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि यह कंपनी लॉस मेकिंग में से प्रॉफिट में आ चुकी है। अब फ्रेंड्स, अडानी ग्रुप के यह शेयर के तेजी के पीछे की वजह की बात करें तो अडानी ग्रुप ने रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में अब तक की सबसे बड़ी डील करते हुए एसबी एनर्जी इंडिया नाम की कंपनी को खरीद लिया है। अडानी ग्रुप ने इस कंपनी के सौ फीसदी शेयर जापान के सॉफ्ट बैंक और भारतीय समूह से खरीदे हैं। यह डील करीब 25,500 करोड़ रुपए की है, जिसके बाद Adani Green रिन्यूएबल एनर्जी के पोर्टफोलियो में 4,954 मेगावाट की क्षमता जुट जाएगी। जानकारी के अनुसार इस डील के बाद अदानी समूह की अडानी ग्रीन 24.3 गीगावाट की कुल रिन्यूएबल क्षमता और 4.9 गीगावाट की परिचालन रिन्यूएबल क्षमता हासिल कर लेगी। इसके पहले साल 2016 में टाटा पावर की वेल्सपन एनर्जी के साथ करीब 10,000 करोड़ की डील हुई थी। जब से यह डील फाइनल हुई है तब से कंपनी के शेयरों में आठ फीसदी तक की तेजी देखने को मिली है। और फ्रेंड्स, इसके बारे में गौतम अडानी का क्या कहना है वह भी हम जानेंगे, जिसमें उन्होंने बताया था कि ये डील करने का यह हमारा पहला कदम है, जिससे हमने 2025 तक दुनिया की सबसे बड़ी सौर कंपनी बनने का और उसके बाद 2030 तक दुनिया की सबसे बड़ी अक्षय कंपनी बनने की अपनी योजना बनाई है, जिसकी तरफ ये हमारा पहला कदम है। और उन्होंने कहा कि हम अपने लिए निर्धारित समय सीमा से चार साल पहले अपने घोषित सौर पोर्टफोलियो लक्ष्यों को प्राप्त करने के अपने रास्ते पर अच्छी तरह से है। सो फ्रेंड्स, हमको अडानी ग्रीन्स लिमिटेड के एनर्जी सेक्टर के यह शेयर में आगे लगातार तेजी देखने को मिल सकती है, लेकिन फ्रेंड्स, शेयर खरीदने का आखिरी डिसीजन आप ही का होगा। सो आपकी तरफ से पूरी जांच करके ही किसी भी शेयर में परचेज कीजिएगा। और वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना न भूलिएगा। और ऐसी वीडियोस के अपडेट के लिए मेरे चैनल logical stocks को जरूर subscribe कीजिएगा। Thanks.